Hello everyone and welcome back to the Learning Box by Puntoon Kids. Last video में हमने कौन सा लेटर सीखा था? Standing line and two sleeping line. Yes, letter I. और आई का साउंड क्या है? ई। आई का साउंड है ई। ये है upper case I and lower case I. और जितनी बारी हम ये साउंड कहते हैं हम कैसे करते हैं? E. I says E, E as in India. East और west, India is the best. ये किसने कहा था? ई इयारा ने। और आपको ध्यान में है इयारा उस दिन क्या खा रही थी? इयारा खा रही थी tasty yummy E idli. I says E, E as in idli. आपको याद है इयारा ने किसके साथ फोटो खिंचवाई थी? थिंक थिंक, सोचो सोचो। इयारा ने फोटो खिंचवाई थी ईग्लू के साथ। I says E, E as in igloo. और ये ईग्लू कैसा है ना, एकदम अलग सा घर। पता है क्यों? क्योंकि ये बनता है बर्फ से और इसमें रहते हैं एस्किमोज। Very nice. और अब पता हमें क्या करना है? आप तो बड़े स्मार्ट हो गए हैं, बुक और पेन पहले से ही लेके बैठे हैं। Very good. तो चलो अब हम लिखते हैं लेटर आई। चलिए पहले बनाएंगे हम एक स्लीपिंग लाइन, फिर एक स्टैंडिंग लाइन और अब एक और स्लीपिंग लाइन। है ना कितना सिंपल? बन गया हमारा अपर केस आई। एक बार संग बोलेंगे। I says E, E as in India. और अब बनाएंगे हम लोअर केस आई, एक स्टैंडिंग लाइन और एक छोटी सी टेल और एक dot. That's it. Lower case I. I says E, E as in India. और अब सबको क्या करना है? चलो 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 क्विकली मम्मा पापा को बुला के ये वर्कशीट की एक पिक्चर लेनी है। और क्या करेंगे? इतना प्यारा सा ईग्लू है, ईग्लू को कलर करना है। I says E, E as in igloo.
I hope आप लोग सब बहुत अच्छे से कलरिंग करेंगे और ये सभी लेटर्स वर्ड्स को अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। ओके, हम बहुत जल्द मिलेंगे और तब तक के लिए बाय। एंड भूलना नहीं क्या करना है, like, share and subscribe. Bye everyone.